दोस्तों सारी रात WhatsApp पर बात करने के बाद सुबह आपको पता चले कि आप ब्लॉक हो गए हैं तो आपका सारा दिन बिगड़ जाता है। दोस्तों मैं आज आपके लिए एक ऐसी ट्रिक लेके आया हूं जिससे आप WhatsApp पर खुद को unblock कर सकते हो। हाँ दोस्तों, आप WhatsApp पर खुद को unblock कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को हम शुरू करते हैं। वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, वरना आपने अगर कोई एक पार्ट भी मिस कर दिया तो फिर आप कमेंट में यही करोगे कि भाई मुझे गाली देने का मन पड़ रहा है। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करना है और ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक कर देना है। ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का आपका सारे ऐप आ जाएंगे। दोस्तों आपको WhatsApp पे क्लिक कर देना है। WhatsApp पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे परमिशंस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। परमिशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। परमिशन वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने WhatsApp को जो जो परमिशन दिया है, जो जो आपने अलाउ किया था, आपको सारी परमिशन बंद कर देनी है, ऑफ कर देनी है। तो दोस्तों परमिशन ऑफ करने के बाद आपको हल्का बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको स्टोरेज यूजेज का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसमें क्लिक कर देना है और इसमें क्लिक करने के बाद आपको क्लियर चैट कर देना है। अब दोस्तों जो हमारा सेटिंग वाला काम था वो हमारा सेटिंग वाला काम हो गया है। अब आपको इसको बैक कर देना है और WhatsApp app में चलना है। तो दोस्तों अब हम WhatsApp में चलते हैं, WhatsApp को ओपन करते हैं। WhatsApp open करने के बाद दोस्तों आपको ऊपर साइड थ्री डॉट दिखते हैं, आपको उसी थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं, आपको सेटिंग में क्लिक कर देना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले बैकअप ले लेना है। चैट पे क्लिक करिएगा और चैट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जाइएगा, आपको बैकअप का ऑप्शन मिल जाएगा, आप बैकअप ले लीजिएगा। तो दोस्तों बैकअप लेने के बाद आपको करना क्या है मैं आपको बता रहा हूं, आप वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो दोस्तों हमने बैकअप ले लिया, अब आपको बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको सेकंड नंबर क्या करना है, आपको यहाँ पे प्राइवेसी का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है और ये आपको लास्ट सीन जो है नोबडी कर देना है। मतलब यहाँ पे आपको जो भी दिखेगा आपको सब कुछ नोबडी ही कर देना है। और आपको मैं बता दूं यहाँ पे मेरा नेटवर्क कनेक्शन अनअवेलेबल बता रहा है क्योंकि मैंने नेट को ऑफ करके रखा है। अब दोस्तों स्टेटस में आपको ओनली शेयर विथ में कर दीजिएगा, आप किसी एक फ्रेंड को करके, बस आपको इतना करना है। अब आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा रेड रेसिपिट्स का, तो दोस्तों इसको भी आपको ऑफ कर देना है, ठीक है, आपको इसको भी ऑफ कर देना है। मैंने अभी नेट बंद किया है इसीलिए नेटवर्क अनअवेलेबल बता रहा है, तो आप इसको भी ऑफ कर दीजिएगा दोस्तों। अब आपको बैक कर देना है और अब आपका सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको करना है, सबसे इंपॉर्टेंट काम आपको करना है, आपको अकाउंट में क्लिक करना है। अकाउंट में क्लिक करने के बाद आपको चेंज नंबर, आपको चेंज नंबर में क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको नेक्स्ट में क्लिक करना है।
नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे, तो आपको ऊपर साइड वो नंबर डायल करना है दोस्तों जिससे आप पहले WhatsApp चलाते थे और आपका वो नंबर ब्लॉक हो चुका है, ठीक है। तो आप अपना वो नंबर डाल देना और यहाँ पे न्यू नंबर में आपको अपना नया नंबर डाल देना है। तो दोस्तों होगा क्या, आपका जो नंबर है जिस नंबर से आपको ब्लॉक कर दिया गया है वो नंबर आपका हट जाएगा और आपका नए नंबर से WhatsApp चलने लगेगा। आपका बाकी ना चैट डिलीट होगा, ना कॉन्टेक्ट डिलीट होंगे, ना कुछ भी डिलीट आपका नहीं होगा। आपका बस WhatsApp नए नंबर से चलने लगेगा और आप जहां जहां भी ब्लॉक होगे आप अनब्लॉक अपने आप हो जाओगे। तो दोस्तों आप इसी तरीके से अपने आप को अनब्लॉक कर सकते हो। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा। दोस्तों हम इसी तरह की वीडियो लाते रहते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में।